Mumbai पर हुए आतंकी हमले की आज पंद्रहवीं बरसी है। 26 नवंबर 2008 ये वही तारीख है जब देश की आर्थिक राजधानी Mumbai आतंकियों की गोलियों की तड़तड़ाहट से कांप गई थी। इस दर्दनाक घटना के भले ही आज 15 साल हो गए हो, लेकिन इसके जख्म अभी भी हरे ही है। आज भी लोग इस घटना को याद कर सहम जाते हैं। वो ऐसी काली रात थी जब कभी ना सोने वाले शहर Mumbai की नींद उड़ गई थी। इस आतंकी हमले में एक सौ छियासठ लोगों की मौत हो गई थी, जबकि सैकड़ों लोग घायल हो गए थे। 26/11 हमला देश के इतिहास में सबसे भयावह आतंकी हमला था। आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा के 10 आतंकी समुद्र के रास्ते उस रात Mumbai में दाखिल हुए थे। Mumbai में घटना को अंजाम देने वाले दसों आतंकवादी एक बोट के जरिए Mumbai में दाखिल हुए थे, क्योंकि पुलिस को कोलीवाड़ा इलाके में जांच के दौरान चार बोट मिली थी जिसमें भारी मात्रा में विस्फोटक था। ये सभी दसों आतंकवादी साथ में Mumbai में दाखिल नहीं हुए थे, बल्कि अलग-अलग जगह से इन्होंने शहर में एंट्री ली थी। जो सबूत मिले थे उसके मुताबिक आतंकवादियों को समुद्र में एक जहाज के जरिए अलग-अलग नाव में उतारा गया था और ये जहाज कराची से आतंकवादियों को लेकर भारत आया था। बोट से भारी मात्रा में गोला बारूद और विस्फोटक बरामद हुआ था। ये सभी 20-25 साल के नौजवान आतंकवादी थे जो पाकिस्तान से मायानगरी में आए थे। हमलावरों ने करीब 60 घंटे तक Mumbai में खूनी खेल खेला था और निर्दोष लोगों पर अंधाधुंध गोलियां चलाई थी। आतंकियों ने दो five star hotel, hotel Taj Mahal और Oberoi hotel, Chhatrapati Shivaji terminus, railway station, Leopold cafe, Cama अस्पताल और यहूदी केंद्र नरीमन को निशाना बनाया था। लश्कर ए तैयबा के प्रशिक्षित और भारी हथियारों से लैस 10 चरमपंथियों ने Mumbai की कई जगहों और प्रतिष्ठित इमारतों पर हमला कर दिया था, जो चार दिन तक चला। शुरू में किसी को अंदाजा नहीं था कि इतना बड़ा हमला हुआ है, लेकिन धीरे-धीरे इस हमले के पैमाने और संजीदगी का अनुमान होना शुरू हुआ। 26 नवंबर की रात में ही आतंकवाद निरोधक दस्ते के प्रमुख हेमंत करकरे समेत Mumbai पुलिस के कई आला अधिकारी भी इस हमले में अपनी जान गंवा बैठे। स्टेशन और कैफे से शुरू हुआ ये तांडव ताज होटल में जाकर खत्म हुआ।
आतंकवादियों और सुरक्षा कर्मियों के बीच करीब 60 घंटे से भी ज्यादा देर तक मुठभेड़ चली थी, लेकिन फिर भी आतंकवादियों का सफाया नहीं हो पाया था, जिसके बाद सुरक्षा कर्मियों ने एनएसजी कमांडोज को बुलाया, जिन्होंने सभी आतंकियों को मार गिराया था। पुलिस ने आतंकियों में शामिल कसाब को ही जिंदा पकड़ लिया था, जिसे बाद में फांसी दे दी गई। मुंबई हमले में शामिल 10 आतंकवादियों में से सिर्फ एक अजमल कसाब को ही जिंदा पकड़ा जा सका था, जिसे कानूनी प्रक्रिया पूरी होने के बाद 21 नवंबर 2012 को पुणे की जेल में फांसी दे दी गई।